गठिया रोग बहुत ही परिशान करता है इसमें हम अपने आपको देख देख के ही दुखी होते रहते हैं गठिया रोग में हमारी उंगलियां, हमारे हाथ, हमारे पेर अकड़ जाते हैं और हमें बहुत ही तकलिफ होती है दोस्तो इसके कई कारण हो सकते हैं जिन में प्रमुक है अच्छी डाइट ना लेना, अत्य दिक्तनाव करना, कम पानी पीना, एक्सरसाइज ना करना और एक ही जगा पर बैठे रेना दोस्तों आज हम 10 मिन्ट योगासन करेंगे, जो बहुती आसान है, इसे कोई भी कर सकता है, लेकिन ये बहुती असरकारी है, इससे आपके हाथ, आपकी उंगलियां, आपके कंधे, आपकी गर्तन, आपके पैर में अकडन ठीक होती है, पर आपका स्री नचीला बनता है हलो फ्रेंड्स, मैं आशु पारिकाप सभी का योगाहली यूट्यूब टेल पर एक बार फिट दिल से स्वागत करता हूँ, आज हम 10 मिनिट योगासन करेंगे, इससे आपका गठियरो दूर होगा, आप मेरे साथ करें, मैं जैसे जैसे करूँ, आप मेरे साथ साथ 10 मिनिट योगासन करें, चलो फ्री से स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आराम से दंडासन में बैठ जाएं, दंडासन में बैठने के लिए अपने पैरों को आराम से बार की तरफ खोल लें, अपने हाथों को सारा देते हुए पीछे की तरफ रख लें, और अपने कमर को सीधी रखे इसके बाद अपनी उंगलियों को आराम से नीचे की तरफ मोड़ना है हर एक्सरसाइज को तस-दस बार करना है उंगलियों को आगे पीछे करें आराम-ाराम से करें धीरे-धीरे करें फिर उंगलियों को करने के बाद अब अपने पेरों को पीछे की तरफ खीचे, आगे की तरफ खीचे, इसे भी दस बार करना है, यह आपके गठिया रोप के लिए बहुती अच्छा है, इससे आपकी हैंस्ट्रिंग लाचीली होती है, उसकी अकड़न ठीक होती है, हमारी हैंस्ट्रिंग अकड़ जाती है, इस पेरों को लेफ्ट राइट करने के बाद अब इसको clockwise घुमाते हैं यह बहुत ही असरकारी है इसे आपकी पूरी muscles मजबूत होती है उनकी लचिला पनाता है उनकी अकडन दूर होती है फिर clockwise करने के बाद अब इसको anti-clockwise करते हैं दस बार anti-clockwise करना है इसे आप ज़्यादा देर भी कर सकते हैं इसे आपके पेरों में लचिला पनाता है आपके पेर strong होते हैं anti-clockwise करने के बाद अपने पेरों को उपर नीचे इस तरह से उछालना है आराम से करना है हसे ज़्यादा बिल्कुल नहीं करना है नी चमता अनुसार करना है फिर पेरों को उछालने के बाद अपने एक पेर को मोड़ते हुए उपर लेके आना है और कुछ समय रोके रखना है फिर इसको आराम से नीचे रख देना है फिर दूसरे पेर को उपर लेके आना है और नीचे रख देना है इससे आपके पेर में खिचाव होगा आपकी अकड़ी हुई मसल्स रिलेक्स होता है खिचाव आता है लचिला पनाता है इससे आपके शरी में रख संचार बढ़ता ह और आपका शरीर में अर्थ्राइटिस की प्रोब्लम धीरे धीरे करके ठीक होती है, यह बहुती असरकारी है, इसको दस बार एक पैड से करना है, लोके रखना है, फिर दस बार दूसरे पैड से करना है, इसके बाद अपने दोनों हाथों को मिला कर आगे की तरफ लेके आएं और इसको एक बार एंटी क्लोक वाइस को मना, पहले थोड़ा कम पीछे के तरफ जाना है, लेकिन अपने हाथों को वाइड खोलना है, और एक सरकल बनाना है आतों से, फिर धीरे करके थोड़ा और पीछे जाएं, अपने पैरों को जमीन पे ही रखे, इससे आपके पूरे शरीर में लचीला पन आता है, आपके पूरे शरीर का इस्थिर्पता बढ़ती है, शरीर में ब्लड सर्कुलेशन पढ़ता है, आपके हिप्स की मसल्स मजबूत होती है, आपकी बैक की मसल्स मजबूत होती है, आपकी बाचन शमता बढ़ती है, फिर इसको क्लोक वाइस बर reverse order में भी करते हैं फिर same आपको थोटूर आगी पेरों तक जाना है पूरा पीछे तक जाना है धीरे धीरे करना है अपनी छमता अनुजार करना है ये बहुत ही असरकारी है आपके arthritis आपके स्री में लचिलापन पढ़ाने के लिए इसे करने के बाद अपने पेरों को थोड़ा सा वाइड खोल ले एक बार अपने पेर को इस तरह से टच करना है बोड़ी को इस तरह से रखना है फिर इस तरह से करना है और इसे तेजी से करते हैं और 10-20 बार इसको कर लेना है इससे आपके शरीर में लचीला पनाता है, अकड़न दूबर होती है, अर्थ्राइटिस की समश्या दूर होती है, फ्लर्ट सर्कुलेशन बढ़ता है और यह आपके लिए बहुत ही अच्छा है दूस्तों इसके बाद हम बहुत ही असरकारी एक्सरसाइज करने जा रहे हैं, इससे आपके हिप्स मजबूत होंगे, आपके थाई मसल्स मजबूत होगी, सबसे पहले अपने पैर को अपने थाई के उपर रखें और पैर को नीचे ले जाएं और एक बार चैस्ट उपर मोड़कर इन योगासनों को अधियतिक फायदे के लिए सांसों का बहुत बड़ा रोल है, सांसे आपकी चलती रहनी चाहिए, गहरी सांसे चलती रहनी चाहिए और लीब ब्रीधिंग बहुत जरूरी हैं, देखो मैं करके बताता हूँ आप और भी गहरा ले सकते हैं फिर इसको दूसरे पैर से करते हैं, अपने पैर को मोड़ कर थाई पर रखें, नीचे टच करें, इससे आपकी हमस्ट्रिंग स्ट्रेच होती है, पैर में ब्लाड सर्कुलेशन बढ़ता है, हिप्स की मसल्स दूर होती है, आपकी बैक सीधी रहेगी और आपका मन शानत रहे, इधर-दर की विचारों को शरीर से अठा दे, प्रसन्मुद्रा में होके इसे करना है, इससे आपके शरीर का लचिलपन बढ़ता है, और अप्ट्राइटिस की समश्चा ठीक होती है, फिर इसको दोनों पैरों से कर लेते हैं, दोनों पैरों से करन कर ले कमर सीधी रखे और फिर इस तरह से उपर नीचे करना है आप इसको पूरा उपर ले के आए और पूरा नीचे ले के जाएं अगर आपसे नहीं होता है तो इक हाथ से पैरों को पकड़े और इस तरह से दबाएं लेकिन जितनी छमता है उतना ही करें इसको 15-20 बार या फ एक्सरसाइज करने के बाद आप हो अपने हाथों की एक्सरसाइज करेंगे इसके लिए सबसे पहले अपने हाथों को सामने ले आए अपनी उगलियों को फोर्स फूर्ली बंद करना है और खोलना है इससे अपके हाथों की मसल्स ठीक होती है हाथों की मसल्स मजबूत होती ह blood circulation बढ़ता है, heart में pressure बढ़ता है, इससे आपका heart strong होता है और blood flow अच्छे से पूरे शरीड में होता है, इसको 10-15 बार कर लेना है फिर अपने हाथों को इस तरह से मोड़ते हुए एक बार उपर की तरफ दबाना है एक बार नीचे की तरफ दबाना है, इससे आपके heart की muscles stretch होती है blood circulation बढ़ता है, उगलियों में blood अच्छे से पूंचता है इससे arthritis की समश्या ठीक होती है, यह बहुती असरकारी exercise है इसको आपको हर रोज करना है, फिर दूसरे हाथ से कर लेते हैं दूसरे हाथ से भी 10-15 बार इसको कर लें, फिर अपने हाथों को इस तरह से ले जाते हुए एक बार clockwise घुमा लेना है 10-15 बार, दीरे दीरे करना है, पूरा 360 एंगल बनाना है फिर इसको reverse order में कर लेते हैं इसे आपके पूरे हाथों की muscle stretch होती है, खेचाव आता है, आप इसको महसूस कर सकते हैं Blood circulation बढ़ता है, और आपके हाथों में रचिला पनाता है, और arthritis की समश्या ठीक होती है फिर हाथों को इस तरह से करते हुए, rotate करना है, इससे आपके कोनियों में blood circulation बढ़ता है इसे आपके कोनियों की गठिया ठीक होती है, और फिर इसको side से भी कर लेते हैं यह बहुत ही असरकारी है, इसे हर रोज आपको करना है, 10-15 बार करना है फिर अपने हाथों को कंदों पे इस्तिर रखते हुए, एक बार टॉपवाईज घुमा लेते हैं, पूरा घुमाना है 360 बिल्कुल आलस नहीं करना है, धीरे-धीरे करना है, 360 घुमाना है, जल्द बाजे बिल्कुल नहीं करनी है अपने मन को शान्त रखना है, सभी विचारों, सभी तनाओं, सभी चिंताओं को दिमाग से अटा देना है मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कि एक्सरसाइज करने से हम ठीक होते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है हमारा शान्त मन, प्रसंचित मन प्रसंद रहने से, हमारे शरीर में अच्छे-च्छे हर्मोन रिलीज होते हैं, डोपिमान रिलीज होता है, जो हमें दिन पर खुश रखता है हमारा खाली पन दूर होता है, हमें अंदर से प्रसंद होना चाहिए फिर इसको एक बार रिवर्स ओर्डर में अंटी क्लोकोईस कर लेते हैं जब हम परसंद रहते हैं तो हमारा शरी अच्छे से काम करता है और हमारी आत्मा फुर्श हो जाती है हमारी शरी के सब लोग देखते देखते गायब हो जाते हैं फिर इसको रोटेट करने के बार कुछ देर आफ रेलेक्स करें गेरे-गेरे सांस लेते रहें छोड़ते रहें फिर अपने हाथ को अपने सर के उपर लेके जाएं दूसरे हाथ से अपनी कौनई को पकड़े लेफ्ट साइड में दबाना है और दबाये रखना है सांस लेते रहना है, इसको दूसरे हाथ से करना है, दोनों हाथों से एक एक करके चार से पांच बार करना है, इससे आपके कंदों में खिचाव आता है, बलड सरकुलेशन बढ़ता है, आपके गर्दन की अकड़न, कंदों की अकड़न दूर होती है, और आपके हाथ लचीले ह होते हैं हाथों की छंताएं बढ़ती हैं फिर अपने अकंदे ठक गए होंगे इनको धकान को दूर करने के लिए अपने हाथों को पीछे की तरफ रखें रिलेक्स करके रखें और पांच-दस घहरे सांस लें छोड़ें इससे आपके शरीड़ में नौपराण आते हैं, ऑक्सिजन लेवल बढ़ता है और आप अमन प्रसंद वजाता है अब अपने हाथ को सर के उपड़ लगाते हुए लेप साइड में प्रेस करना है और अपने सर से राइक साइड में प्रेस करना है इससे आपके एक गर्दन की अकड़न टीक होती है, गर्दन की छंताएं बढ़ती है, आपका फोकस बढ़ता है और आपका गर्दन का रत्राइटिस, गंजु का रत्राइटिस ठीक होता है 3 से reverse order में दूसी तरफ कर लेते हैं गर्दन से left met force करना है हाथ से right में force करना है अपनी छंता अंसार करें हाथ से जादा ना करें इतना आप से उपाए उतना करें फिर इसको बदल बदल के 4-5 बार दोनों हाथों से कर लेते हैं और इसको आराम आराम से और अच्छे से करना है यह बहुत ही अच्छा है इसके बाद आगे से कर लेते हैं अपने गर्दन से आगे force करना है अपने हाथों से पीछे force करना है इससे आपकी गर्दन की अच्छे से exercise हो जाती है फिर इससे गर्दन से पीछे हाथों से आगे force करना है और बदल बनिलकर इसको 4-5 बार करना है अब हम Shoulders की एक और exercise कर लेते हैं इसके लिए आराम से अपने Shoulders को पीछे की तरफ ले जाना है अपने मुन को शान्त रखना है, अच्छे अच्छे विचार लेक्याने है हमें हमारे अंदर की हींता को गायब कर देना चाहिए परमात्मा का धन्यवाद करना चाहिए, सकात्मक सोचना चाहिए सरीर में सभी तरह के तनाव को दूर कर देना चाहिए क्योंकि सभी बीमारियों की जड़ तनाव ही है हमें परसन रहना है, हस्तेवे रहना है, हमारे खाली बन को दूर कर देना है, फिर इसको रिवर्स ओर्डर में कर लेते हैं, इस से आपकी कंदू में, आपकी गर्दन में, आपके हाथों में बलड सर्प्लिशन पॉंसता है और आपका अथ्राइटिस ठीक होता है, ये बहुत ह लेना है मुझ से छोड़ना है और अच्छा-च्छा मैसूस करना है इसके बाद आपके और इक्सराइज कर लेते हैं इसके लिए अपनी गर्दन को एंटी क्लोकवाइज बुक्स कि यह करना है पूरा करना है अपने कंदे रिलेक्स रहेंगे अपकी बैक इल्कुल सीदी रहेंगी आपका पूरा फोकस सासों पर रहेगा चोड़ना है गेरी सांस लेनी है जब हम सांसे गेरी लेते हैं छोड़ते हैं तो हमारा तनाव दूर होता है और हम प्रसंद हो जाता है हमारा मन शांत हो जाता है दुर्दन की एक्सरशाइज को दस दस बाद डोनों साइट में कर लेंगे और हम महुती महतर मैसूस करेंगे इसके बाद अब हम अपने last best के लिए पहोती हासान लेकिन हफोती आसर करी एक्सरशाइज कर लेते हैं इसके लिए अपने हातों को पह इस तरह से खोले अब पूरा left-right rotate करें इससे आपकी core की भी stretch हो जाएगी इसे blood circulation आपके शरीर से हाथों में और पैरों में पहुँचेगा इससे आपका शरीर लचिला होता है blood circulation बढ़ता है इससे आपके हाथों पैरों का अकड़न दूर होती है आपके हाथों और बेरों का गट्या ठीक होता है इसे एक मिनिट तक करना है हर रोज आपको करना है इसे आपके नचिला पनाएगा और आप पहतर मैसूस करेंगे दोस्तों सबसे बड़ी समझ्या है तनाओ, डाइट का ठीक से ने लेना पानी कम पीना, अत्यदिक सोचना नेंद का कम लेना और अनेक चिंताएं करना आपको बिल्कुल ठीक होना है गट्यारों को बिल्कुल ठीक करना है तो आप मुझे वादा करें कि आप इन एक्सरसाइज को हर रोज करेंगे यंक से करेंगे मन लगा के करेंगे प्रसन होके करेंगे इनको एक्सरसाइज की तरह, काम की तरह बिल्कुल नहीं करना है इन एक्सरसाइज को आनंद ले लेके करना है हर रोज करना है अपने दोस्तों के साथ करना है फैमिली वालों के साथ करना है मज़े लेना है दोस्तों लाइब के अगर आप मज़े लेंगे आनन्दित रहेंगे तो आप जल्दी ठीक होंगे ठीक ही क्या आप बहुती बहतर मैसूस करेंगे मेरा दावा है आप इन एक्सरसाइज को हर रोज करेंगे डाइट अच्ची रखेंगे तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे आपके सेड़ में कोई समश्याय नहीं है आनन्दित रहें परमात्मा का धन्यवाद करें अच्छा-च्छा सोचें और इन एक्सरसाइज को हर रोज करते रहें अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो